नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। केंद्र सरकार द्वारा लाए गए अध्यादेश के खिलाफ विपक्षी पार्टियां एकजुट होती हुई नजर आ रही हैं। arvind kejriwal को akhilesh yadav का साथ मिल चुका है, कांग्रेस पार्टी का साथ मिल चुका है, इसके अलावा ममता बनर्जी का भी साथ उनको मिल चुका है। यानी कि तमाम विपक्षी पार्टियों को एकजुट करने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे का साथ भी arvind kejriwal को मिल गया है। यानी कि इस अध्यादेश के मद्देनजर 2024 की रणनीति भी arvind kejriwal अपनाते हुए नजर आ रहे हैं। साफ तौर पर ऐलान कर चुके हैं कि 2024 में भी तमाम विपक्षी पार्टियां मोदी सरकार को सत्ता से बेदखल करने की कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ेंगी। लेकिन इस पूरे मुस-, मसले पर आपको बता दें, मोदी सरकार घिरती हुई नजर आ रही, क्योंकि केंद्र सरकार, अ, जो अध्यादेश लेकर के आई है arvind kejriwal के खिलाफ, उसको लेकर के यहाँ पर वो घिरती हुई खुद ही नजर आ रही है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला जब से arvind kejriwal के समर्थन में आया है तब से मोदी सरकार की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले को चुनौती देने के लिए केंद्र सरकार यह अध्यादेश लेकर आई है। अब इस बिल को पास ना करवा पाए मोदी सरकार, इसको लेकर तमाम विपक्षी पार्टियों का साथ arvind kejriwal को मिलता हुआ नजर आ रहा है। अब ये साफ तौर पर जाहिर हो गया है कि बिल तो पास होने से गया संसद में, लेकिन क्या मोदी सरकार जिस तरीके की किरकिरी यहाँ पर उनकी होती हुई नजर आ रही है, क्या मोदी सरकार को माफी नहीं मांगनी चाहिए? क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को खुद ही अपनी हार कबूल नहीं लेनी चाहिए? क्योंकि तमाम विपक्षी पार्टियां यहाँ पर एकजुट होती हुई नजर आ रही हैं केंद्र सरकार के अध्यादेश के खिलाफ। akhilesh yadav यहाँ पर बड़ा बयान देते हुए नजर आते हैं, मोदी सरकार पर बड़ा हमला बोलते हुए नजर आते हैं। साथ में तस्वीरें arvind kejriwal और akhilesh yadav की सामने आई और साफ तौर पर उन्होंने मोदी सरकार को लेकर बड़ा हमला बोला। उन्होंने कहा कि सीधे तौर पर यहाँ पर जिस तरीके की षड्यंत्र, अ, मोदी सरकार की तरफ से रचा जा रहा है, उसको लेकर यहाँ पर बड़ा नुकसान 2024 में भुगतना पड़ सकता है नरेंद्र मोदी को। जी हाँ, आप इस पूरे मसले पर क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।